हेलो BGMI लवर्स, कैसे हो आप सब? मस्त, बिंदास, फर्स्ट क्लास, झक्कास। तो गाइस हमेशा ऐसे ही रहो और खुश रहो। तो गाइस अभी हम लोगों की BGMI के अंदर एम ट्वेंटी वन की रॉयल पास चल रही है और इसका वीक फोर भी यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो आप लोगों में से बहुत से बंदों ने कमेंट करके पूछा था कि एम ट्वेंटी टू की रॉयल पास हम लोगों की यहाँ पे कब आने वाली है। तो गाइस इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यहाँ पे रिलीज डेट एक्सप्लेन करूँगी, लेकिन उससे पहले गाइस अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे हम लोगों की यहाँ पे थर्टी के सब्सक्राइबर कंप्लीट होने में बस थोड़े से ही सब्सक्राइबर यहाँ पे कम है। गाइस यहाँ पे सबसे पहले अगर आप लोग एम ट्वेंटी वन के अंदर अभी तक आपकी फिफ्टी आर पी कंप्लीट नहीं हुई है तो आप लोग जल्दी से कर लो। उसी के साथ आप लोग यहाँ पे रॉयल पास के अंदर एक्स्ट्रा आर पी पॉइंट से अगर आप लोग यहाँ पे आर पी क्रेट खोलना चाहते हो, आप लोग यहाँ पे रॉयल एडवेंचर घुमाना चाहते हो, तो ये सब कुछ का टाइमिंग यहाँ पे क्या रहेगा वो मैं आपको दिखाऊँ। तो रॉयल पास के अंदर ही आप लोग यहाँ पे देखोगे ना तो सबसे ऊपर ऊपर आप लोगों को यहाँ पे एक टाइमिंग दिख रहा होगा, जो कि गाइज यहाँ पे इकतीस मई साढ़े सात बजे से लेके आप लोगों को फर्स्ट जुलाई साढ़े पाँच बजे तक का दिख रहा होगा। तो गाइज़ ये जो प्रॉपर टाइमिंग है वो अभी हम लोगों का एम ट्वेंटी वन के रॉयल पास का टाइमिंग है कि स्टार्टिंग टाइमिंग इसका कौन सा था और एंड टाइमिंग यहाँ पे कौन सा था। तो अगर आप लोग यहाँ पे एम ट्वेंटी वन के रॉयल पास के अंदर अभी तक रॉयल पास से रिलेटेड जो भी चीज़ करना चाहते हो तो उसकी लास्ट टाइमिंग गाइज यहाँ पे फर्स्ट जुलाई सुबह साढ़े पाँच बजे तक की रहेगी। और फर्स्ट जुलाई सुबह साढ़े पाँच बजे तो आप लोग खेलने वाले हैं नहीं। अगर आप लोग यहाँ पे एम ट्वेंटी वन से रिलेटेड जो भी चीज़ें करना चाहो, जैसे कि आप लोग फिफ्टी आर पी कंप्लीट करना चाहो, extra R P point use करना चाहो, रॉयल एडवेंचर घुमाना चाहो, तो लास्ट टाइमिंग गाइज यहाँ पे तीस जून की ही रहेगी। आप लोग लास्ट तीस जून तक यहाँ पे रॉयल पास से रिलेटेड सारी चीज़ें कर सकते हो। उसके बाद जैसे ही हमारी नेक्स्ट डेट आ जाएगी, जो कि यहाँ पे फर्स्ट जुलाई आएगी, तो फर्स्ट जुलाई को यहाँ पे साढ़े पाँच बजे ही आरपी लॉक हो जाएगी। तो लास्ट टाइमिंग यहाँ पे M twenty one royal pass का फर्स्ट जुलाई साढ़े पाँच बजे तक का ही रहेगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे जैसे ही साढ़े पाँच बजे आरपी लॉक हो जाएगी ना, तो टोटल दो घंटे तक यहाँ पे आरपी आप लोगों को लॉक ही देखने को मिलेगी। जैसे कि आप लोगों को फर्स्ट जुलाई के दिन ही साढ़े पाँच बजे से आरपी लॉक होगी, साढ़े सात बजे तक यहाँ पे लॉक रहेगी। और जैसे ही आप लोगों के साढ़े सात बजे का टाइमिंग होगा ना, तब आप लोगों की नेक्स्ट रॉयल पास यहाँ पे ओपन हो जाएगी, जो कि यहाँ पे एम ट्वेंटी टू की रॉयल पास रहेगी। तो गाइज़ हम लोग यहाँ पे M twenty two royal pass का ऑफिशियल टाइमिंग की बात करें तो वो आप लोगों के यहाँ पे फर्स्ट जुलाई सुबह साढ़े सात बजे का ही यहाँ पे रहेगा। उसी के साथ इसके अंदर वन से लेके फिफ्टी आर पी के जितने भी रिवॉर्ड हैं वो मैंने आप लोगों को इसी चैनल के ऊपर एक्सप्लेन कर रहे हैं, आप लोग वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। और गाइज यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि ऐसा नहीं है कि रॉयल पास एंड हो जाएगी तो रैंक पुश भी यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। जो आप लोगों की यहाँ पे सी फोर एस इलेवन की रैंक पुश है वो तो यहाँ पे कंटिन्यूसली चलती ही रहेगी, क्योंकि यहाँ पे इसका जो लास्ट टाइमिंग है वो तो यहाँ पे इक्कीस अगस्त तक का है। तो अभी हम लोगों की सिर्फ रॉयल पास एंड होगी, सीज़न टू यहाँ पे कंटिन्यूसली चलती ही रहेगी। तो आई होप आप लोग अच्छे से वीडियो को समझ गए होंगे। गाइस अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay bye bye and thank you for watching.